Hello students, welcome to knowledge etude maths. आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं class tenth RS Aggarwal new edition chapter three pair of linear equations in two variables exercise three A से क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव में कह रहा है solve this equation graphically, three x plus two y is equal to twelve, five x minus two y is equal to four. So question आपका जो दिया है इस इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है ग्राफिकली। अगर आप इसका स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेरिजन कराएंगे तो आपको यहाँ से ए वन ए टू की वैल्यू मिलेगी और बी वन बी टू और सी वन सी टू की वैल्यू मिलेगी, जिससे आप ये पता कर पाएंगे कि ये जो इक्वेशन है इसके कितने सॉल्यूशन आएंगे। सो हम यहाँ पे कंपेरिजन कराएंगे पहले a one x plus b one y plus c one is equal to zero and a two x plus b two y plus c two is equal to zero से। सो इस कंडीशन में ए वन की वैल्यू यहाँ पर आपकी थ्री आ रही है और बी वन की वैल्यू टू आ रही है और सी वन की वैल्यू माइनस में ट्वेल्व आ रही है। और इसी टाइप से आपका ए टू की वैल्यू आ रही है फाइव और बी टू की वैल्यू आ रही है माइनस टू और सी टू की वैल्यू आ रही है माइनस फोर। यानी हम अगर a one upon a two की वैल्यू रखें तो यहाँ पर आपको मिलेगा थ्री अपॉन में फाइव और b one upon b two की वैल्यू रखें सो यहाँ पे मिलेगा हमें टू अपॉन में minus two means minus one, minus one upon one. Therefore आप देख सकते हैं कि a one upon a two is not equal to आ रहा है b one upon b two के। दैट इज़ यहाँ पर हमने देखा कि जो थ्री बाई फाइव है वो इज़ नॉट इक्वल टू है माइनस वन अपॉन वन के। सो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि सिर्फ ओनली वन सॉल्यूशन हमें मिलेगा। इस ग्राफिकल इक्वेशन का सिर्फ ग्राफ बनाएंगे जब तो एक ही सॉल्यूशन मिलेगा और जो लाइंस होंगी वो आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी, यानी हमें इंटरसेक्टिंग लाइंस ऑब्टेन होंगी। सो पहला इक्वेशन ले लेते हैं, उसके लिए कोऑर्डिनेट्स फाइंड करेंगे। Two x plus three x plus two y is equal to twelve है। सो इस किसी एक इक्वेशन को एक साइड कर लेते हैं। यहाँ पे हम twelve minus three x upon में टू, इस तरह से वाई की वैल्यू को रख के सॉल्व करेंगे यहाँ और कोऑर्डिनेट्स फाइंड करेंगे। तो ये x है, ये y है। तो चलिए सबसे पहले यहाँ रखते हैं, हम इस जगह पे, अ, x की वैल्यू को पुट करते हैं जब, तो x की वैल्यू जब हम जीरो रखते हैं सो y की वैल्यू मिलती है ट्वेल्व माइनस जीरो अपॉन में टू, यानी कि सिक्स मिल रही है। x की वैल्यू जीरो रखने पर y की वैल्यू सिक्स मिल रही है। और अगर मैं x की वैल्यू यहाँ पर टू पुट करती हूँ सो y की वैल्यू मुझे मिलती है minus two, twelve minus three into two upon में two means twelve minus six upon six, two, तो सिक्स अपॉन टू यानी कि थ्री ऑब्टेन हो रही है। सो वाई की एक्स की वैल्यू जब हमने टू रखी सो वाई की वैल्यू हमें थ्री ऑब्टेन हो रही है। अब हम x की वैल्यू, अ, फोर रख लेते हैं। x की वैल्यू फोर रखने पर y की value twelve minus three into four upon में two means twelve minus twelve upon में टू यानी ज़ीरो मिल रही है।
अब बच्चों आप कंफ्यूज मत होइएगा, हम यहाँ कोई भी वैल्यू रख सकते हैं, कोई हमें प्रॉब्लम ना हो, बस क्वेश्चन हम आराम से सॉल्व कर लें। और मैं यहाँ पर वही वैल्यूज़ को देख रही हूँ और इक्वेशन को देख के मैं रख रही हूँ कि मुझे इक्वेशन सॉल्व करना ईजी हो जाए, तो इसीलिए मैंने एक्स की वैल्यू यहाँ पर जब फोर रखी तो वाई की वैल्यू मुझे जीरो मिल रही है। तो इस तरह से ये इक्वेशन जो हम प्लॉट करेंगे ग्राफ इसका वो ईजी हो जाएगा। बस यही रीज़न है कि मैं यहाँ पे वैल्यूज़ को सोच के रख रही हूँ। बाकी अगर आप सीक्वेंस में ज़ीरो वन टू रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, उससे आपका बस आंसर पॉइंट में आने लगेगा और बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन आप वैसे रखेंगे सोच के तो आंसर आपका सही सही आएगा। आंसर तो आपको वैसे भी आएगा लेकिन आपको प्लॉट करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इस तरह से सेकेंड इक्वेशन ले लेते हैं। आपका सेकेंड है फाइव एक्स माइनस में two y is equal to four, यानी two y is equal to हम इसको लिख सकते हैं फाइव एक्स माइनस फोर, यानी y is equal to five x minus four upon में टू। सो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, वैल्यूज़ को फाइंड करेंगे। तो यहाँ पर हम x और y की वैल्यू को प्लॉट करते हैं, मतलब फाइंड करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम y की वैल्यू, सॉरी अगर मैं x की वैल्यू रखूँ, अगर मैं यहाँ पे x की वैल्यू ज़ीरो रखें, सो y की वैल्यू क्या मिलेगी, ज़ीरो इंटू यहाँ पे आपकी फाइव है, माइनस फोर अपॉन में two means minus four upon में टू यानी माइनस टू मिल रही है। सो एक्स की वैल्यू ज़ीरो रखा मैंने तो वाई की वैल्यू मुझे माइनस टू मिल रही है। तो अगर मैं यहाँ पे एक्स की वैल्यू, एक्स की वैल्यू मैं यहाँ पे अगर टू रखती हूँ, सो वाई की वैल्यू क्या मिलेगी मुझे, five into two minus four upon में टू, यानी कि फाइव टू ज़ा टेन, टेन माइनस फोर अपॉन में टू यानी सिक्स अपॉन में टू मीन्स थ्री मिल रही है। कैंसिल करूँगी तो थ्री मिलेगी, यानी x की वैल्यू टू रखने पर y की वैल्यू थ्री मिल रही है। और एक और वैल्यू रख लेती हूँ मैं, x की वैल्यू चलिए यहाँ पे फोर रख लेती हूँ। सो वाई की वैल्यू मिलेगी मुझे फाइव इंटू फोर माइनस में फोर अपॉन में टू, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी माइनस फोर अपॉन में टू मीन्स सिक्सटीन अपॉन में टू यानी कि एट मिल रही है यहाँ से मुझे। सो, जब मैंने x की वैल्यू फोर रखा है तो y की वैल्यू मुझे एट ऑब्टेन हो रही है। तो इस तरह से हम जो है वैल्यूज़ को प्लॉट कर चुके हैं, मतलब फाइंड कर चुके हैं। हम ग्राफ पेपर पे भी इसे प्लॉट कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा ग्राफ पेपर। यहाँ पर इक्वेशन है आपका three x plus two y is equal to twelve और इस इक्वेशंस के लिए आपने यहाँ पर ये वैल्यूज़ फाइंड की है। एक है आपका zero comma six, two comma three और ये है आपका फोर कॉमा ज़ीरो। और दूसरा आपका इक्वेशन है क्या, five x minus two y is equal to four है। इसके लिए आपने क्या क्या वैल्यूज़ फाइंड की है, ज़ीरो कॉमा माइनस टू और आपका है टू कॉमा थ्री और एक है आपका four comma eight. So students आप देख सकते हैं कि वैल्यू जो है वो मैक्सिमम आपकी एट तक जा रही है, वाई की वैल्यू एट तक जा रही है और एक्स की जो है मैक्सिमम वैल्यू तो आपकी फोर तक ही जा रही है। यानी कि ग्राफ को आप इस तरह से प्लॉट करेंगे, सोच के देख के प्लॉट करेंगे ना तो आपका ईजिली सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन। बाकी आप चाहे जैसे भी कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। सो इसे हम क्या करते हैं, प्लॉट कर लेते हैं। इसे हम आ, ऐसे ही प्लॉट कर लेते हैं, चलिए इस तरह से, क्योंकि y की वैल्यू थोड़ी ज़्यादा लेंदी आएगी। चलिए सीधा ही कर लेते हैं जिससे आपको दिखाई भी देगा। हम्म। सो हम देखते हैं y की वैल्यू एट तक जा रही है ना, तो अगर हम एट को यहाँ से ले लेते हैं, चलिए one two three four five six seven eight, यहाँ तक जा रही है y की वैल्यू और मैक्सिमम एट तक जा रही है। और इस तरह से हम यहाँ पर ले लेते हैं दूसरा आपका एक्सिस, एक्स एक्सिस। फिर उसके बाद ये है हमारा, ये हो गया x और ये है हमारा x डैश, ये है y, ये है y डैश। ये आपका one two three four five six seven eight, ये आपका हो जाएगा माइनस वन और माइनस टू। फिर इधर मैं देखती हूँ तो ये आपका वन है, two three four five six seven eight, और इधर आपका जाएगा ये one minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven minus eight. चलिए यहाँ तक वैल्यूज आ गई। सबसे पहले इसको प्लॉट करते हैं जीरो कॉमा सिक्स, तो एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू सिक्स, तो जीरो कॉमा सिक्स कहाँ पे आएगा, इस जगह पे आएगा आपका जीरो कॉमा सिक्स। फिर आपका टू कॉमा थ्री है, एक्स की वैल्यू टू है, वाई की वैल्यू थ्री है, सो ये आपका हो जाएगा, ये है आपका टू कॉमा थ्री। देखिए ये है एक्स और ये है वाई, सो यहाँ पर हमारा मिल रहा है टू कॉमा थ्री। और तीसरा है आपका फोर कॉमा ज़ीरो, एक्स की वैल्यू है फोर और वाई की वैल्यू है ज़ीरो, ये है आपका फोर कॉमा ज़ीरो। इससे हम क्या करते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं। ये हो गया, ये हमने ड्रॉ कर लिया। और ये जो ड्रॉ किया है ये इक्वेशन हमारी कौन सी थी, three x plus two y is equal to twelve वाली है। फिर दूसरा आपका ये वाली इक्वेशन के लिए है zero comma minus two, x की वैल्यू ज़ीरो है, वाई की वैल्यू माइनस टू है। सो ये वाली जो पॉइंट होगी आपकी, ये पॉइंट यही है आपकी ज़ीरो कॉमा माइनस टू है। फिर आपका है two comma three, so two comma three तो आपका यही हो गया, और फोर कॉमा एट तो एक्स की वैल्यू फोर है, वाई की वैल्यू एट है, सो फोर कॉमा एट हमारा ये पॉइंट है, ये पॉइंट है four comma eight, four comma eight. तो हम क्या करते हैं, इसको पॉइंट्स को पॉइंट्स से मिलाते हुए ड्रॉ कर लेते हैं ग्राफ पेपर पे लाइन। सो ये हो गया हमारा, ये आप देख सकते हैं कि इस जगह पे ये इंटरसेक्ट कर रही है एक दूसरे को, मीन्स यही वाली जो लाइन है यही क्या हो जाएगी, इंटरसेक्टिंग पॉइंट हो जाएगा। Intersecting point two comma three, और यही क्या है आपका वन सॉल्यूशन आ रहा है, ठीक है, वन सॉल्यूशन आ रहा है टू कॉमा थ्री, और यही आपका आंसर हो जाएगा। सो ये था आपका इक्वेशन, ये वाला आपका है आ, ये five x minus two y is equal to four के लिए है। तो ये था आपका question number five. I hope आपको समझ में आ गया होगा। बस यहाँ पे आपको ग्राफ प्लॉट करके दिखाना है कि कहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो इसमें आपका एक ही सॉल्यूशन आएगा, जहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगे वही सॉल्यूशन आएगा, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन आई होप आपको समझ में आ गया होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसके सॉल्यूशन का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एंड आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching.